भागलपूर की बेटी अब पुरवा ने भागलपूर सहित पूरे परदेश का परचम लहराते हुए दिल्ली के संसद्भवन के सेंटरल हॉल में निताजी सुवास्चंद्र बोश की जयनती पड़ अपना बक्तब रखा और उनके विचारों से अभीभूत होकर परधान मंतरी नेन्द मोदी ने उसकी पीड थप थपाई और उसके बाद सभी परतिभागियों जो देश के अलगले कोनों से 26 परतिभागी आये थे उन सभी के साथ परधान मंतरी पीमों पहुचे और उन्होंने सुवास्चंद्र बोश की जीवनी को विश्टार पुरवग सभी च्छाच्छात्रों को बताया फोटो सेशन करवाया और सभी परतिभागियों के साथ उन्होंने लंच भी किया पधान मंतर से मिलने के बाद जो अपुरवा सिंग है वो काफी उत्साहित दिखी और उसके बाद उसने क्या कहा आईए हम आपको सुनाते हैं नमस्कार मैं नाम अपूर वा जैसर क्या आप सभी को पता है कि आज निता जी सभाशन बोस की 126 वी चर्म चैन्टी पूर हो चुकी है इस सुनहरे अफसर पर मुझे बिहार को रिप्रेजेंट करने का मौका मिला वो भी पार्लमेंट में इतनी कम उम्र में यह मेरे लिए बहुत बड़ी बात है और सबसे खुशी की बात यह है कि अभी तक पूरे जितने भी लोग यहां हर स्टेट से एक एक रिप्रेजेंटेटेव है सबसे छोटी में हूँ इस कम रूम में इतनी बड़ी उचाई हासिल करना बहुत बड़ा बात है मेरे लिए तो आज हम लोग पहले तो पार्लिमेंट गए वहां लोगसभा राजसभा देखा उसके बाद हम लोग का स्टार्ट हो गया स्पीच फिर हम लोग उने सेंट्रल हॉल गए और वहां पे बहुत बड़े डिग्निटरीज आए जैसे नरेंद बोदी जी, राजनात सिंग जी, ओम बिर्ला जी, ऐसे बहुत सारे डिग्निटरीज थे, फिर हम लोग उने फोटो क्लिक करवाई बाते की, उसके बाद फिर हम लोग वापस लंच किये पार्लिमेंट में, फिर उसके बाद हम लोग पी एम हो गए, प्रामिस्टर के ऑफिस, उसके बाद वहां आए, उनके सा जान क्या है, और यह बहुत बड़ा मौका था, एक बहुत बड़ा पसर था मेरे लिए, और बेस्ट मोमेंट आगे नेवर एक्सपिरेंस इन मैं लाइफ, सो इसका पुरा श्रे मेरे पेरेंट्स, मेरे फैमिली सब को जाता है, और बस आप लोगों का आशिरवाद ऐसा ही हम बना रहे मेरे पर और मैं ऐसे ही काम्यावी हासिल कर दे रहूं और आपका बिहार का और प्रिभार का नाम ऐसे ही उचाई पर पहुंचाई पर पहुंचाओं दागे संसद भवन में अपना विचार रखा और उसके विचार से जिस तरह से संसद में परधानमंत्री सहित सभी मंत्रियों ने ताली बजाई और सवासी दी उससे उत्साहित होकर उसकी मा डॉक्टर प्रिती सिकर क्या कर रही हैं आईए हम आपको सुनाते हैं लोकसभा के अध्यक्ष रक्षा मंत्री और अन्या डिग्निट्रीस के सामने उन्होंने अपने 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 अपना परधानमंत्री क्या बिहार की ओर से और मुझे बहुत इस बात की खुसी है कि जो पूरा समू पूरे देश से जिन 23 बच्चों का चैन हुआ था उसमें स इसी है काम्याबी मिले और यह देश की लिए घौरभ का कारी करते रहें अंसे हम समों को एक मुझे जो इसने हर्डावर क्रों यह सदेवर करती रहें और मेरे लिए ब्ला के क्यों को बहुत सारा सिरवाद है और मैरे समूरों के के सेंटरल हॉल में निताजी सुवास्टंद्र बोस पर देश की सबसे कम उम्र की छात्रा अपुरवा सिंग ने अपना विचार रखा और उसके विचार से प्रथान मलत्री काफी परभावित भी दिखे इस वक्त हमारे साथ मौझूद है अमरपुर के पुर परत्यासी और अ बदाईयां मिल रही हैं तो ब्यक्तिगत तोर पर हम लोगों ने अपने जीवन में बहुत सारी उपलब्दियां हासिल की लेकिन जब कोई फोन करके यह कहता है पुर्वा के पिता के रूप में जब यह पुकारा जा रहा है कल से ही या जो लोग बदाई दे रहे हैं तो यह जो खुशी है यह जो च्छन है यह बिलकुल इसका हम बया नहीं कर सकते सब्दों में यह हर इसके पहले की हर खुशी से भारी एक खुशी है सबसे उपर है एक बेटी के पिता के रूप में जाना जाना यह गौरब का विशे है और यकीनन अपुर्वा ने बहुत मान है और गौरब का उश्र पर दाम कि जिस तरह से अपुर्वा ने अपना वक्तव रखा है संसत्भवन में और उसके बाद लगातार बधाईयों का दाउर जाड़ी है एक आपको और आपकी धर्म पत्नी डॉक्टर प्रिटी सिकर को प्रखर वक्ता के रुप में जाना जाता है और पूरा परिवार कही ने कहीं से समाजिक जीवन में राजनितिक जीवन में जुड़ा है और ऐसे में बच्चे अच्छा करें तो यह बहुत खुशी होती है और जो हम लोगों ने एक मुल्य को पकड़ कर राजनीत करने की कोशिश की कि समाजिक जीवन में भी है और जिस तरह से राजनीत में हरास हो रहा है और ऐसे में मुल्यों को पकर कर या आप कहिए कि आज के विसम परिस्तिती में आपके बच्चे अच्छे हो जाएं और उनमें गुन हो जाएं तो इससे बड़ी उपलब्दी और कुछी की बात नहीं हो सकती और यकीन ओसका असर तो बादशीО्क्र आप जैसा करते हैं आपकी जैसी आपकी जो धरा होगी आपका जैसा कर्म होगा उसका असर निस्चित और बच्चों पर वह दिखाएं तो और जो अभी अब़ेद हैं किसका किसका देन इस पर आपको लगता कि आज जो अपुरबा जोच्पमेंट हासिल किया है किसका किसका प्रवाव दिख रहा है दिए मैं आपके माध्यम से समाज को भी एक संदेश देना चाहता हूं कि हमारा पूरा परिवार मैं अमरपूर से चुनाव लड़ता हूं और च इंजिनियरिंग करनी है तुमको मेडिकल करना है तुमको इस फिल्ड में जाना है लेकिन अपूरबा ने हुमेनिटीज लिए वह आर्ट्स की पढ़ाई कर रही है हम लोगों की 31 शुरू में कि वह साइंस ले लेती तो शायक बहतर होता लेकिन उसने सीरे से खारीज किया उ उसका इंट्रेस्ट जिस विसे में हो और आज उसका परिणाम है कि हम लोगों ने उसको ये छूट दी हम लोगों ने प्रवत्साहित किया और इस छेत्र को उसने चुना और आप देख सकते कितनी जल्दी पूरे देश में सबसे कम उमर की प्रतिभागी के तौर पर जबकि बिहार में प्रतिभागी कमी नहीं है आवस्यक्ता है उसको प्रथाहित करने की और भारत सरकार का यूवा एवं खेल मंत्राले ने पुरानी जो विरासत है देश की जो हमारे महापुरूस है जो हमारे देश के लिए जिन्होंने कंट्रिब्यूट किया है उनको पहचानने क के लिए नेताजी जो विरासत के तौर पे नेताजी कि या विरासत Constellтор अय महापुर्शोर आज कारे कर रहा है मैं भरत सरकार के खेल वर्ह propagation औभरत सरकार का और जो भागल पूर्व में जो एनवाइके की पूरी टीम है और बिहार की एनवाइके की टीम मैं उसको बहुत सा दुबाद देता हूं कि उन्होंने यह और सर दिया कि अपुर्वा ने वहां पर आजजन्दा गारने का तो इस तरह से हमारे साथ अपुर्वा के पित प्रधान मंत्री उससे अभी भूत हुए है उसकी पीड़ तपतपाई है उससे पूरे प्रिवार के साथ सथ अंग पर देश में खुशी का महौल देखा जा रहा है